च्छतरपुर से खबर सामने आ रही है च्छतरपुर में कलेक्टर सिलेंसिंग के द्वारा कूबिट को देखते हुए एक गाइडलाइन चारी की गई है क्रोना के बड़ते प्रकूप के कारण उन्होंने आदेस बारित किया है जिसमें साफ निर्देश दिये गए है कि पूरे जिले में धारा 144 लागू की गई है साथ ही कुछ हिदायतें भी दी गई है जैसे की डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा यानि की दूरी बना कर रखना होगा साथ ही हाट बजारों यावं सबजी बजारों में मास्क पहन कर ही जाना होगा एवं डिस्टेंसिंग भी रही और सेनिटाइजर का भी उप्योग करना पड़ेगा साथ ही धार्मिक आईजनों में होने वाले कारक्रमों के लिए SGM के द्वारा अनुमती लेना आवस्य होगा एवं सेनिटाइजर और मास्क का भी उप्योग करना होगा समस्त अनुमभागी अधिकारी रोको टोको अभ्यान के अंतरगत चालानी कारवाही भी कर सकते हैं अगर कोई भी क्रोना गाइडलाइन का पालन नहीं कर रहा है मास्क नहीं लगाए है या अन्न गतिविदी में सामिल है तो उसके खलाब रोको टोको अभ्यान के तहत कारवाह की जाएगी साथ ही दुकानदार बाहर रसी बांद कर रखें जिससे की डिस्टेंसिंग रहें और चूने से गोला बना कर रखना होगा यह पूरी गाइडलाइन कलेक्टर से लिंसिंग के द्वारा जारी की गई है और साफ निर्देश किये गए हैं कि सभी को इसका पालन करना हुबाँ हुबाँ